मैं आज भिंडी कुरकुरी बिल्कुल भी नहीं बनाने जा रही हूँ, जिसे आप इस तरीके से भिंडियों को चीर के अक्सर बना लिया करते हैं। लेकिन जो recipe मैं भिंडी की आज बनाने जा रही हूँ ना, वो इतनी चटपटी और इतनी जायकेदार बनती है कि इसे बनाने के बाद में या इस video को देखने के बाद ही आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर ये कितनी मज़ेदार भिंडी की recipe बनी होगी। बस एक बार इसे ट्राई करने के बाद में आप bharva bhindi बनाना, खाना दोनों छोड़ देंगे। ये इतनी आसानी से और इतनी झटपट बन जाने वाली recipe है कि आप bharva bhindi में इतना सारा टाइम वेस्ट करना कभी नहीं चाहेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने ये देखिए छोटी छोटी भिंडियाँ ली हुई हैं। तो जब भी आपके घर में छोटी भिंडियाँ आ जाएं तो झटपट आप इसे ज़रूर बनाइए। और जब भी आप मार्केट को जा रहे हैं सब्जी लेने के लिए तो इस तरीके से छोटी भिंडियाँ आप खुद भी खरीद कर ला सकते हैं और इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको बिल्कुल बस इतना सा ध्यान देना है कि आपकी भिंडी हमेशा छोटी ही होनी चाहिए। बड़ी भिंडी से अगर आप इसे बनाने की कोशिश करेंगे तो ये ख़राब हो जाएंगे, ये फिर मुंह में फंसती हैं जो बड़ी वाली भिंडियाँ होती हैं। तो जितनी बड़ी बड़ी कुछ भिंडियाँ आपको इसमें मेरी थोड़ी सी बड़ी भी दिख रही होंगी, तो बस इतनी बड़ी बहुत ज़्यादा है, मैक्सिमम है, इससे बड़ी आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और आपको कोशिश यही करनी है कि छोटी ही रखिएगा, जितनी छोटी आपको मिल सके। इस recipe की सबसे इम्पॉर्टेंट टिप्स थी जो मैंने आपको इतनी देर तक बताई है। तो अपनी भिंडियों को हमने पहले ही धुलकर अच्छे से साफ कर लिया था, फिर उसको हमने इस तरीके से चार चार टुकड़ों में चीर लिया है। तो bharva bhindi बनाने के लिए जब हम चीरा लगाते हैं अपनी भिंडियों में तो उसमें बहुत टाइम लगता है, इसमें बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत जल्दी ये फोर फोर पीसेस में आप इन्हें इस तरीके से कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये बढ़िया से हमने इन्हें चीरा लगा लिया है और अब हम इसे रख देंगे अलग। अब हमें भूनना होगा इनके लिए थोड़ा सा मसाला, जो कि हम bharva bhindi के लिए भूनते हैं। तो हमने ये एक चम्मच के करीब ले लिया है धनिया सूखी खड़ी, और इसमें थोड़ा सा एक चम्मच से थोड़ा सा कम हमने ज़ीरा लिया है, और जितना हमने धनिया लिया था उतना ही हमने सौंफ लिया है। अब हम इसमें लेंगे थोड़ा सा एक तिहाई चम्मच के करीब मेथी दाना, और उसे थोड़ा सा कम हम इसमें लेंगे मंगरेल यानी कि कलौंजी, और इसमें डाल देंगे हम चार सूखी लाल मिर्च। तो मैं सूखी लाल मिर्च डाल रही हूँ, ये तीखी बहुत ज़्यादा है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर आपको कम पसंद है तो आप लाल मिर्ची को कम भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम अपने मसाले को भून लेंगे अच्छे से। और ये जो recipe बनती है bharva bhindi में बनाने के लिए हमें मसाला ज़्यादा लगता है, और इस recipe में मसाला बहुत कम लगता है और कम ही मसाले में ये बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाती है। तो अपने मिर्चों को हमने इस तरीके से प्रेस कर करके अच्छे से बढ़िया से इसको रोस्ट कर लिया था, और बस हमें ज़्यादा इन्हें रोस्ट नहीं करना है, थोड़ा सा ही रोस्ट करना है। और इसे हम डाल देंगे एक मिक्सी जार में, हमें इसे पीसना है। मिर्चों के डंठल आप निकाल लें और इसे बढ़िया से पीस लें।
तो ये देखिए हमने इसे पीस लिया है, इसे एक कटोरी में हम निकाल कर अलग रख देंगे। अब हम वही वाला मिक्सी जार लेंगे जिसमें अभी हमने अपना भुना हुआ मसाला पीसा था। उसी मिक्सी जार में हम डालेंगे तीन प्याज, मीडियम साइज़ के थे, मीडियम साइज़ के नहीं, छोटे ही साइज़ के थे ये। तो अगर आपके मीडियम साइज़ के हैं तो आप दो प्याज लीजिएगा। और हमने 10 से 12 कलियाँ लहसुन की इसमें डाल दी हैं और इसे हमने पीस लिया है इस तरीके से। अब इसे हम रखेंगे एक साइड में और लेंगे एक प्लेट। अपनी जो हमने चीर की भिंडियाँ रखी थी उन्हें हम फैला देंगे इसी पे। तो हमें इसे एक बड़े बर्तन पे ही फैलाना होगा क्योंकि हमें इसमें मसाले मिक्स करने हैं अपने। तो बाउल में ये कंफर्टेबल नहीं होता। तो सबसे पहले हम अपना डालेंगे भुना हुआ पिसा हुआ मसाला। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हल्दी पाउडर। थोड़ा सा हम इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और डेढ़ चम्मच के करीब इसमें हम डाल रहे हैं अमचूर पाउडर। डेढ़ चम्मच के करीब ही हम डालेंगे इसमें नमक। तो नमक आपको टेस्ट के हिसाब से लेना है, जितनी आपकी भिंडियाँ हों, जितना आप बना रहे हों। और ये देखिए हमने दो चम्मच भर के ले लिया है बेसन। बेसन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इनका। तो बेसन हमें बहुत ज़रूर ले लेना है, बहुत ज़रूरी है बेसन को लेना। और अब हम इसमें डालेंगे अपने लहसुन प्याज का पेस्ट। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक एक भिंडी में हमारे मसाला मिक्स हो जाना चाहिए। थोड़ा सा टाइम लगता है, एक से दो मिनट में ये बढ़िया से अच्छे से मिक्स हो जाती हैं आपस में। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि जिस स्पून से मैंने सारे मसालों को मेजरमेंट किया था अभी, वो टी स्पून था, ठीक है। वो जो छोटा वाला टी स्पून होता है वो वाला था, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो देखिए कितनी आसानी से और कितनी जल्दी बढ़िया से मसाला हमारा इसमें मिक्स हो गया है। और अब हम लेंगे एक पैन या फिर कढ़ाई, आप जिसमें भी इसे बनाना पसंद करें। तो इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल, दो बड़े चम्मच हमने, यानी कि दो टेबल स्पून जो होता है उतना हमने इसमें सरसों का तेल डाला है। इन भिंडियों को बनाने के लिए तेल ज़्यादा लगता है, तो अगर आपको तेल कम लगे तो आप फिर से डाल दीजिएगा इसमें, या पहले से ही थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में तेल इसमें डाल के रखिए, क्योंकि तेल तो इनमें लगता है ज़्यादा। तो इस तरीके से हम इसे चलाएंगे, तीन चार बार इस तरीके से इनको चला लेंगे और फिर हम इसे ढक देंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। तो दो से तीन मिनट के बाद में हम इसे फिर से ओपन करेंगे और हम इन्हें फिर से चलाएंगे।
तो ये देखिए मसाला हमारा थोड़ा थोड़ा नीचे से चिपक रहा था, हमने इसीलिए इसको ओपन किया है कि कहीं हमारा मसाला नीचे लग ना जाए, जल ना जाए। तो आपको इस तरीके से इन्हें चलाना है और फिर से इन्हें आपको ढक देना है। तो बस दो ही बार हमें ढकना होगा। सेकेंड टाइम जब हम ढकेंगे तो बस दो मिनट के लिए हम ढकेंगे। दो मिनट के बाद में ही आपको ओपन कर देना है। तो भिंडियाँ हमारी एकदम छोटी थी, बेबी भिंडी थी, तो उन्हें पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और थोड़ा सा ये फ्राई करते टाइम पे भी अच्छे से पकेंगी। तो बस हमें पाँच मिनट ही लगे थे इन्हें ढककर पकाने में। और अब हमें इन्हें खोलकर भुनना है तकरीबन चार से पाँच मिनट तक। तो चार पाँच मिनट तक आपको बराबर स्पैचुला से इसको इस तरीके से नीचे से चला चला के भूनते रहना है। आपको नीचे इस तरीके से खुरसते रहना है, वरना आपका मसाला बहुत जल्दी लग जाएगा। और तब तक आपको अपनी भिंडियों को भूनना है जब तक कि आपका जो मसाला है वो बहुत ईजिली ना नीचे से छूटने लगे। तो ये देखिए हमारा मसाला बढ़िया से ब्राउन कलर का हो गया है, लेकिन फिर भी हम इसे भून रहे हैं। अभी एक मिनट तक हम इसे और भूनेंगे। तो चार से पाँच मिनट भूनने के बाद में ये रेडी हो गया था और देखिए कितनी आसानी से कितनी जल्दी ये बनके तैयार हो गया है। तो चलिए हम इसे किसी बर्तन में सर्व कर लेते हैं। और ये इतनी चटपटी, इतनी कुरकुरी बनके तैयार हुई है कि आप इन्हें दाल चावल के साथ में या कभी भी खाइए, आपको बिल्कुल भी एहसास नहीं होगा कि आप bharva bhindi नहीं खा रहे हैं। मसाला सारा उसी इसमें वही है और आप देख सकते होंगे कि हमने कितना कम मसाला इसमें डाला था, लेकिन लग रहा होगा कि बहुत सारा मसाला इसमें पड़ा हुआ है। तो बहुत कम मसाले में बहुत जल्दी झटपट बन जाने वाली ये recipe है। तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको bharva bhindi से भी ज़्यादा ये टेस्टी लगेंगे। तो अगर आपको ऐसा कुछ लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में आके जरूर बताना। और अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो नीचे एक लाइक की बटन दी हुई है, उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट recipe के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।